Welcome to our channel Astro with Manoj. आज हम आपको बताएंगे कि क्या तुला लगन वाले पुखराज धारण कर सकते हैं, तो कब और कैसे। पुखराज रत्न जो कि बृहस्पति के लिए पहना जाता है, पुखराज रत्न डालने से जातक को बृहस्पति के शुभ परिणाम मिलने शुरू हो जाते हैं। अगर बृहस्पति कुंडली में शुभ ग्रहों का स्वामी हो, शुभ ग्रहों में बैठा हो, योग कारक हो और शुभ ग्रहों से ही दृष्ट हो, तो जातक पुखराज रत्न का पूरा पूरा लाभ उठा सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं तुला लगनों के लिए बृहस्पति जो कि तृतीय और षष्ठ भाव के स्वामी है। तुला लगन में लगन के स्वामी शुक्र और बृहस्पति आपस में मित्रता का भाव भी नहीं रखते। इस कारण बृहस्पति तुला लगन वालों के लिए मारक का भाव भी रखते हैं। इसलिए बृहस्पति का पुखराज रत्न तुला लगन के लिए डालना शुभ नहीं रहेगा। लेकिन बृहस्पति तुला लगन के लिए राजयोग का निर्माण भी करते हैं। बृहस्पति की धनु राशि जो कि तृतीय भाव में है, वे एक उपचय और बाधक भाव है। और मीन राशि जो कि षष्ठ भाव में है, जो कि एक त्रिक भाव है। तुला लगन की कुंडली में बृहस्पति अगर तृतीय भाव में ही हो या षष्ठ भाव में स्थित हो या वो विपरीत राजयोग का निर्माण कर रहा हो, तो जातक को बृहस्पति के उत्तम फल मिलने शुरू हो जाते हैं। ऐसा जातक बृहस्पति की महादशा में पुखराज रत्न डाल सकते हैं। जातक को तब बृहस्पति के उत्तम फल ही मिलेंगे। पुखराज रत्न डालने से पहले बृहस्पति की पोजीशन नवांश कुंडली में भी एक बार जरूर चेक कर लें। अगर नवांश कुंडली में बृहस्पति केंद्र या त्रिकोण में चला जाए तो जातक को बृहस्पति के शुभ फलों की ही प्राप्ति होती है। इसलिए मार्ग भाव रखते हुए भी तुला लगन वाले जातकों के लिए बृहस्पति की महादशा में अगर पुखराज पहने तो जातक को शुभ फलों की ही प्राप्ति होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो please share, like and subscribe our channel. Thank you for watching.